जिस तरह का क्रेज इंडियन मार्केट में रॉयल इंफिल्ड का है चाहिदी उतना क्रेज किसी और बाइक का होगा प्रीमियम मोटर साइकल सेग्मेंट में रॉयल इंफिल्ड एक पॉपिलर ब्रांड है इसके बहुत काली लुक वाले बुलेट और क्लासिक को ज्यादा तर लोग पसंद करते हैं लेकिन अब कंपनी इलेक्ट्रिक सेग्मेंट में भी एंट्री करने के लिए तैयार है जी हाँ मेरा नाम है अर्शिद और आप देख रहे हैं आटो लाइट जी हाँ रोइल इन्फील इलेक्ट्रिक ने अपनी Most Aочка प्रेसिक सक्षव ब्रेसिक सेग्ट्रिक से परदा उठाया है रोइल इन्फील की नहीं इलेक्ट्रिक बाइक का नाम वर्लड वर्ट बोर 2 से दोरान इस्तिमाल की गई फ्लाइंग फी पर बेजड है कमपनी के मताबिक Second World War में इस बाइक ने ब्रिटिश सेना का भरपूर साथ निभाया था अब Royal Enfield इसी नए नाम के साथ अपनी इलेक्ट्रिक ब्रैंड लाइनप को आगे बढ़ाने वाली है Royal Enfield Flee C6 एक लेटिस्ट लाइट वेट इलेक्ट्रिक मॉडल है जिसे भारत, UK, एटली और जेपान में बेचा जाएगा नए Royal Enfield Flying Flee C6 को नए अपडेटेड डिजाइन के साथ लाँच किया जाएगा इसमें सर्कुलर हेडलाइट और फ्रंट ग्राइडर फोक सस्पेंशन सेटप दिया गया है इसके अलावा सिंगल पीस सी जैसे स्पेक्स देखकर लगता है कि इस बाइक को अर्बन ट्रांसपोर्ट के लिए डिजाइन किया गया है इस इलेक्ट्रिक मोटर साइकल में फुल TFT क्लस्टर दिया गया है जिसे ब्लुटूथ के थ्रू स्मार्ट फोन से कनेक्ट किया जा सकता है बेटर राइडिंग परफॉर्मेंस के लिए इसमें ट्राक्शन कंट्रोल और कॉर्नरिंग ABS जैसे फीचर्स भी दिये जाएंगे फिलहाल रॉयल एंफील फ्लाइंग फ्ली C6 एलेक्ट्रिक बाइक के बैटरी पक रेंच और पावर ट्रेन के बारे में कोई इंफरमेशन नहीं दी गई है ये लेक्ट्रिक बाइक इंडियन मार्केट में 2026 में लाउंच होगा जल्द ही इस पर अपडेट्स भी आपको मिल जाएंगे